सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to Loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर नौ, जो कि कक्षा आठवीं के विद्यार्थियों के लिए ही है, यह ली गई है सामाजिक विज्ञान के सामाजिक और राजनीतिक जीवन से। तो आज की वर्कशीट में हम जिस टॉपिक के बारे में समझेंगे वह है भारतीय संविधान के मुख्य लक्षण, भाग दो। तो आपको तो याद है ना कि पिछली वर्कशीट में भी हमने संविधान के लक्षणों के बारे में थोड़ा बहुत जाना था और जिसमें संविधान का जो प्रथम लक्षण था वो था संघवाद, उसके बारे में हमने जाना था। तो आज हम इस भाग में संविधान के दूसरे लक्षण जिसका नाम है संसदीय शासन पद्धति, उसके बारे में कुछ जानेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने का प्रयास करते हैं। भारत का संविधान अपने सभी नागरिकों को वोट डालने का अधिकार देता है। संविधान सभा के सदस्यों को ऐसा महसूस हुआ कि स्वतंत्रता संघर्ष ने भारतीय जनता को वयस्क मताधिकार का प्रयोग करने के योग्य बना दिया है। तो देखिए, जैसे कि हम जानते हैं कि हमारे संविधान ने सभी नागरिकों को वोट डालने का बराबरी का अधिकार दिया है। और ये कैसे मिला? शायद संविधान सभा के सदस्यों को संविधान बनाते समय ऐसा महसूस हुआ होगा कि स्वतंत्रता संघर्ष में संघर्ष करते करते भारतीय जनता अब इस लेवल पर पहुँच गई है, इतनी बुद्धिमान हो चुकी है कि वो अपने वयस्क मताधिकार का प्रयोग करने लायक हो चुकी है। उन्हें विश्वास था कि इससे लोकतांत्रिक सोच और तौर तरीकों को प्रोत्साहन मिलेगा और साथ ही साथ जाति, धर्म और लिंग आदि के फर्क पर आधारित असमानता की बेड़ियों को भी तोड़ा जा सकता है। तो उन्हें ये महसूस हुआ कि अगर हम इस तरीके का मताधिकार लोगों को देते हैं तो इससे क्या होगा कि लोकतांत्रिक सोच और उससे जुड़े हुए तौर तरीकों को प्रोत्साहन मिलेगा, यानी लोग और ज़्यादा लोकतंत्र के बारे में जानेंगे, लोकतांत्रिक सोच को अपनाएँगे और साथ ही साथ ये जो जितने भी भेदभाव हैं जाति पर आधारित, धर्म पर आधारित या लिंग पे आधारित, जितने भी ये असमानताएं हैं ये जल्द से जल्द खत्म हो जाएँगी। तो सार्वभौमिक मताधिकार का मतलब है कि अपने प्रतिनिधियों के चुनाव में देश के सभी लोगों की सीधी भूमिका होना और इसमें जन, जो प्रतिनिधि होते हैं वो जनता के प्रति जवाबदेह भी होते हैं। तो अब आपको समझ में आया कि देखिए सार्वभौमिक मताधिकार, इसका मतलब यही है कि संसदीय शासन पद्धति में जो शासन होता है वो प्रतिनिधियों के माध्यम से चलता है, क्योंकि सारे लोग तो शासन नहीं कर सकते ना, इसलिए प्रतिनिधियों के माध्यम से शासन को चलाया जाता है। और इन प्रतिनिधियों का जब चुनाव होता है तो उसमें देश के सभी लोग अपनी सीधी भूमिका निभाते हैं, यानी उनको डायरेक्ट चुनते हैं।
इसलिए ये प्रतिनिधि भी जनता के प्रति जवाबदेह होते हैं। तभी हम कह सकते हैं कि संसदीय शासन पद्धति जनता की शासन पद्धति बन जाती है। तो अब आपको समझ में आया ना कि संसदीय शासन पद्धति जनता की शासन पद्धति कैसे बन जाती है। फिर इसके बाद जो टॉपिक है वो है शक्तियों का बंटवारा। शक्तियों का बंटवारा किसके बीच और किसने ऐसा किया, तो चलिए जानते हैं। तो संविधान के अनुसार राज्य के तीन अंग होते हैं। यहाँ राज्य का मतलब सरकार से है, क्योंकि राज्य कौन चलाएगा, राज्य का प्रशासन कौन चलाएगा, सरकार चलाएगी। तो सरकार के तीन अंग हैं, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। विधायिका यानी संसद और राज्य की विधानसभाएँ होती हैं। तो विधायिका में जनता द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि होते हैं जो कानून का निर्माण करते हैं, यानी कानून बनाते हैं। फिर कार्यपालिका में ऐसे लोग होते हैं जो कानूनों को लागू करने और शासन चलाने का काम देखते हैं। और इसके बाद जो तीसरा अंग है वह है न्यायपालिका। न्याय करने वाली संस्था को न्यायपालिका कहा जाता है। इसका कार्य कानून की सही व्याख्या करना होता है और यदि कोई विधायिका द्वारा कानून नहीं मानता, यानी कार्यपालिका जब उससे कानून लागू करवाती है और उससे पालन करवाती है, अगर वो पालन नहीं करता कोई व्यक्ति, तो न्यायपालिका ऐसे व्यक्ति को दंड देने की भी पूरी पूरी अधिकारी होती है। फिर राज्य की किसी भी शाखा द्वारा शक्तियों के दुरुपयोग को रोकने के लिए यह प्रावधान किया गया है कि इन सभी अंगों की शक्तियाँ एक दूसरे से अलग होंगी। यानी ये इतनी पावरफुल होती हैं कि सभी अंगों की शक्तियाँ एक दूसरे से अलग होती हैं। शक्तियों के इस प्रकार के बंटवारे के आधार पर ही प्रत्येक अंग दूसरे अंग पर अंकुश रखता है और इस तरह तीनों अंगों के बीच सत्ता का संतुलन बना रहता है। तो देखिए, आपने देखा कि किस तरह से इन तीनों की अपनी अपनी पावर्स हैं, लेकिन अपनी अपनी पावर्स के साथ साथ ये दूसरे अंग पर भी अंकुश रखती हैं, कंट्रोल रखती हैं, ताकि इन तीनों अंगों के बीच सत्ता का संतुलन बना रहे। और इन्हीं तीनों अंगों के कारण जो राज्य का प्रशासन होता है, राज्य का काम करने का ढंग होता है, वो सुचारू रूप से चलता है। तो ये तो थे वर्कशीट के टॉपिक। अब हम एक क्रियाकलाप करेंगे। यहाँ पर आपको क्या दे रखा है, दो कॉलम्स दे रखे हैं, स्तंभ क और स्तंभ ख। आपने क्या करना है, स्तंभ क के जो भी आपको हिंट्स दे रखे हैं उनको आपको सही को स्तंभ ख के साथ, सही वाले के साथ मिलान करना है। तो आप मेरे साथ इसको करें और मुझे भी बताते जाएँ ताकि मैं उसी को मिलाता जाऊँ। जैसे पहला है कि भारत में वोट करने के लिए न्यूनतम उम्र, यानी वोट डालने की न्यूनतम उम्र कितनी है, 18 साल।
फिर उसके बाद जनता द्वारा चुने जाते हैं। कौन चुने जाते हैं जनता द्वारा? प्रतिनिधि। उसके बाद आज़ादी के लिए संघर्ष को क्या कहा जाता है? स्वतंत्रता संघर्ष। फिर अगला है कानून बनाने वाली संस्था। अभी अभी तो हमने समझा है, वो कौन होती है? विधायिका। कानून को लागू करने वाली कौन सी संस्था होती है? कार्यपालिका। और कानूनों की सही व्याख्या और न्याय करने वाली संस्था कौन होती है? न्यायपालिका। तो देखा हमने कितनी आसानी से इसको मिलान कर दिया। अब हम चलते हैं अपने प्रश्नोत्तर की ओर। तो पहला प्रश्न है कि सार्वभौमिक मताधिकार से आप क्या समझते हैं, यानी इसका क्या मतलब होता है? तो उत्तर है कि सार्वभौमिक मताधिकार का मतलब है कि अपने प्रतिनिधियों के चुनाव में देश के सभी लोगों की सीधी भूमिका होना और प्रतिनिधि का जनता के प्रति जवाबदेह होना, इसको हम सार्वभौमिक मताधिकार कहते हैं। फिर दूसरा है कि संसदीय शासन पद्धति जनता की शासन पद्धति कैसे है, बताइए। तो संसदीय शासन पद्धति में प्रतिनिधियों के माध्यम से शासन चलाया जाता है और इन प्रतिनिधियों के चुनाव में देश के सभी लोगों की सीधी भूमिका होती है तथा ये जो प्रतिनिधि होते हैं ये भी जनता के प्रति जवाबदेह होते हैं। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि संसदीय शासन पद्धति जनता की शासन पद्धति है। फिर इसके बाद प्रश्न नंबर तीन है, राज्य के मुख्य अंग कौन से हैं और इनका क्या महत्व है? तो उत्तर है कि राज्य के मुख्य तीन अंग होते हैं, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। राज्य के प्रशासन में इन तीनों ही अंगों का बहुत महत्व है और इन तीनों ही अंगों के कारण राज्य का प्रशासन सुचारू रूप से चलता है। और इसके बाद आखिरी प्रश्न यानी प्रश्न नंबर चार, शक्ति का बंटवारा, इसको स्पष्ट कीजिए। तो इसका उत्तर है कि शक्ति का बंटवारा, इसका अर्थ है कि राज्य के जो तीन अंग हैं, विधायिका जो कि कानून का निर्माण करते हैं, कार्यपालिका जो कि कानून को लागू करने और शासन चलाने का काम देखते हैं, और न्यायपालिका जो न्याय करती है और कानून की सही व्याख्या करती है, इनके बीच संविधान द्वारा शक्तियों को बांटा गया है। राज्य की किसी भी शाखा द्वारा शक्तियों के दुरुपयोग को रोकने के लिए इन सभी अंगों की शक्तियां एक दूसरे से अलग होती हैं। शक्तियों के इस प्रकार बंटवारे के आधार पर ही प्रत्येक अंग दूसरे अंग पर अंकुश रखता है और इससे तीनों अंगों के बीच सत्ता का संतुलन बना रहता है। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह वर्कशीट को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत और लगन के साथ पढ़ते रहिए। और अगर आपको कोरोना वायरस से बचना है तो अपने हाथों को साबुन और पानी से नियमित रूप से धोते रहें, मास्क जरूर पहनें, क्योंकि जब तक दवाई नहीं तब तक ढिलाई नहीं। धन्यवाद।